सबको मेरी ओर से जय यीशु की। तो आज हम पहुँच चुके हैं प्रभु यीशु मसीह के दुख भोग के समय, यानी कि लेंट सीज़न के बत्तीसवें दिन में। और आज की हमारी उपवास प्रार्थना और मेडिटेशन का विषय है stay perseverate in good works, अच्छे कामों को करने में दृढ़ रहें। गलातियों के नाम संत पौलुस का पत्र उसका छः अध्याय पद संख्या नौ में लिखा है कि हम भलाई करते करते हिम्मत ना हारें, क्योंकि यदि हम दृढ़ बने रहें तब समय आने पर फसल काटेंगे। संत पौलुस हमें इस आयत से सिखाते हैं कि हमें भलाई करने में हारना नहीं है, चाहे हम छोटे-छोटे कामों में भलाई करें या बड़े कामों में, लेकिन हमें भलाई से हारना नहीं है। वो एक और जगह ऐसा कहते हैं कि भलाई से बुराई को जीत लो, कि अगर हम छोटी-छोटी बातों में भी भलाई करते हैं या दूसरे लोगों के साथ भलाई करते हैं तब प्रभु हमें उसका रिवॉर्ड ज़रूर देते हैं, चाहे डायरेक्टली चाहे इनडायरेक्टली, लेकिन प्रभु हमें उन भलाइयों का रिवॉर्ड ज़रूर देते हैं। इससे मिलती-जुलती एक स्टोरी मुझे याद आ रही है, आपके साथ ज़रूर शेयर करना चाहूँगी। किसी कोल्ड स्टोर में बहुत सारे एम्प्लॉयज़ काम किया करते थे और वहाँ एक लड़की भी काम किया करती थी। और वहाँ का जो गार्ड था वो काफ़ी ओल्ड था, बुज़ुर्ग था। बहुत सारे एम्प्लॉयज़ उसे बुलाना पसंद नहीं करते थे क्योंकि कई बार उसके कपड़े भी इतने मैले कुचैले होते थे कि उसकी तरफ देखने का भी मन नहीं करता था। लेकिन वो लड़की अक्सर उसे विश करके जाया करती थी, गुड मॉर्निंग, गुड इवनिंग। तो एक दिन ऐसा हुआ कि वो लड़की जब उसे सुबह विश करके गई, उस, उसके बाद जब घर जाने का समय हुआ शाम को, तब उस गार्ड ने देखा कि ऑलमोस्ट सभी एम्प्लॉयर्स बाहर आ चुके हैं, लेकिन वो लड़की अभी तक नहीं आई है। तो उसने सोचा होगा कि शायद वो पहले चली गई होगी या आज उसने लेट जाना होगा। यही दो बातें उसके मन में चल रही थी। तो यही सोचते सोचते वो अंदर चला गया और जब वो अंदर गया तो अंदर से किसी की आवाज़ आ रही थी। जो कोल्ड स्टोर का डोर था वो अचानक से बंद हो चुका था और जिस किसी ने भी उसे बंद किया था उसे ये पता नहीं था कि वो लड़की अंदर है, वो एम्प्लॉयर अंदर है। तो जब उसने उस आवाज़ को सुना तब उसने उन लोगों को जो वहीं पे थे उन्हें बुलाया और उस डोर को ओपन करवाया। तब उस एम्प्लॉय ने, उस लड़की ने उनका बहुत शुक्रिया अदा किया क्योंकि अगर उस समय वो उस डोर को ना खोलते तो शायद वो लड़की मर जाती। लेकिन इस बात से हम ये सीखते हैं कि जब हम किसी के साथ भला करते हैं, वो चाहे एक छोटी सी विश ही क्यों ना हो, हमें प्रभु उसका रिवॉर्ड ज़रूर देते हैं। तो जैसा कि संत पौलुस भी हमें समझाते हैं कि तुम भलाई करने में हार नहीं मानो, लेकिन भलाई से बुराई को जीत लो। आज हमें उपवास प्रार्थना में इसी पर मेडिटेट करना है और यही सीखना है। तो प्रभु से इसी को मांगते हुए प्रार्थना करते हैं।
सर्वशक्तिमान पिता, हम आपका धन्यवाद करते हैं आज के दिन के लिए और इस समय के लिए और स्पेशली आज के इस विषय के लिए, stay perseverate in good works, अच्छे कामों को करने में दृढ़ बने रहना। होने दे प्रभु कि हम भलाई करने में हार ना माने, जैसा कि संत पौलुस हमें सिखाते हैं और वो अपने आत्मिक एक्सपीरियंस से हमें ये बातें सिखा रहे हैं। होने दे प्रभु कि आपका पवित्र आत्मा हमारी अगुवाई करे, हमारा मार्गदर्शन करे और हर एक बात में, चाहे वो बड़ी हो या छोटी, हमें सेल्फलेस भलाई करना सिखाएं। वो हमारी अगुवाई करे, क्योंकि अपने पवित्र आत्मा को आपने हमारी मदद के लिए, हमारी अगुवाई के लिए, हमारे सहायक के रूप में हमें दिया है। होने दे प्रभु कि आज से हम हर उस भलाई के काम को, चाहे छोटा हो या बड़ा, उसे करने से हार नहीं माने। हमें कांस्टेंट रहना सिखाएं खुदावंद। इस प्रार्थना को हम आप ही के इकलौते पुत्र, हमारे उद्धारकर्ता प्रभु यीशु क्रिस्त के नाम से मांग लेते हैं, आमीन। तो यही है हमारी आज की उपवास प्रार्थना और मेडिटेशन का विषय। इस पर मनन करें, प्रभु आपके साथ है। God bless you all.